नमस्कार किसान वाईयो मैं विकी पंशारी आज आपको आपके घर में मिलने वाला सर्सो का तेल सर्सो के तेल के उस्दिय गुनों के बारे में बताऊँगा सर्सो के तेल में बहुत से उस्दिय गुन होते हैं जो हमारे पस्वों के लिए किसी वर्दान से कम नहीं एक सर्सो क सरसो का तेल अगर हम अपने पनेसे रोज खिलाया ना तो पॉक विमारी सेंब्सक्का सकते है फैसे आफ़ारए बीमार सकते हैं कियों कर सकते हैं हुट तो भी हम पसु को ने सकते हैं रहल वोमेगा-3 ओमेगा-6 फेटी एक्षिड होते हैं जो स्थाटरोल को कम करते हैं गुड को स्टोर को बढ़ाते हैं पस्वों को रोग परती रोदग शंता में इसको हम हर ते मुश्व को घ़ला सकते हैं गर्मी में भी सरदी में लेकिन एक विशेश बात आपको याद रखनी है पस्वों को सौन मास्से में मतलब की बारिष के मौसम में जब बारिष पढे न सावन में उस समय शर्षू का तेल नहीं खिलाना चाहिए प्स सर्षू का प्सरु को मेल नहीं है ऑगर हम दौनों साथ खिलाएंगे तो हेंडर परसेंट हमारे पुखु बिमार हो जाएंगे तो विशेश एक बात आपको याद रखनी हाराचारा कोई भी हराचारा हो सावन के मौसम में जब हम पशू को अरा आपारा खिलाएं तो सर्फो का तेल याद करके ना खिलना नहीं तो आपके पसो को तखलीफ हो जयेगी यह बाता विशेश नोट opener तैल हमें पसफों को कैसा खिलाना चाहिए जो भी हम फीड खिलते है ना अगर आप फीड को पकाके खिलाते हैं तो सब अगर कच्चा भी खिलाते हैं तो इसमें भी खिला सकते हैं तो प्यका के खिलाने वाली फीड में क्या करना है आईए मैं आपको दिखाता हूं कि हम अपने पशू को सर्षो का तेल कैसे खिलते हैं तो यह देखिए मैंने अपने पशू के लिए फीड को त्यार कर रखा है और फिर अपने पसु को हुला दीजी है 2 ऐसे पसु को मिला के खळा दीजिये पसु बड़े चाओं से भुड़ से खते हैं पसु को खाने में बड़ा मज अथा लेकिन इसमें एक बात आपको विशेह शियाद रखनी है सरसों का तेल कौनसा वना चीजिए सरसों गा तेल तो Пूरे देश में एक ही होता है लेकिन उसमें एक बहुत बड़ा फरक है तो की सरसों का तेल कच्ची गानी का लेना हमें और हो सके तो आपके आस पास कोई कॉलू होना वहाँ जहके सरसों का तेल रिफाइंड किया हुआ होता है ना ट्रिपल रिफाइंड डबल रिफाइंड हम बोल देते हैं यह सर्षों का तेल हमारे पशुओं को कोई काम नहीं करने पता कारण क्या होता है कि जो भी चीज नैच्रल है ना उनको कच्छी अवस्ता में खिलाए जाए शिर्षू ली उसको कोलू पे तेल निकाला और वो तेल अगर आम अपने पशुओं को खिलाते हैं तो उसके विशेश फाइदे होते तो यह बात आप विशेश ध्यान रखना और आप अपने पशूओं को मेरे कहने से हर रोज सो ग्राम सरस्व का तेल खिलाना सरू कर दीजिए आप मान क है तो उसके अंदर जो बच्चा है उस बच्चे का भी अच्छी ग्रोथ होगी तो मेरा कहने का मतलब यह है कि सर्षों का तेल आप अपने पशूओं को जरूर खिलेए बड़ी फाइदे मंद ओस्ती है जो आपकी रशोई में है इसका किसी भी परकार का कोई साइड इफेक अगर हम अपने पशूओं को शिर्षू का तेल खिलापते हैं तो हमारे पशूओं को दूद भी बढ़ेगा और हमारे पशू सवस्त भी रहेंगे आपको अगर लगे कि मेरे वीडियो आपके काम आ सकते हैं आपके और किसानों के काम आ सकते हैं तो मेरे वीडियो को शेर ज